पैंट पहने टाई लगाए एक आदमी बैठा था पीस पार्टी का भी। तो ये तीन दलों का जो गठबंधन है, इसमें ये इनकी कोशिश होगी कि ये आम आदमी पार्टी को भी लाएं, ये शिवपाल यादव को भी लाएं और ये अखिलेश यादव से भी मिलें। तो जो भी है गठबंधन, स्वाभाविक है कि देखिए जब राष्ट्रीय दल की स्थिति बहुत कमजोर हो चुकी हो तो छोटे-छोटे दल निश्चित ही राजनीति में महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं और ओम प्रकाश राजभर की पार्टी ये काम कर रही है। चार विधायक हैं इनके, तेरह जिले करीब ऐसे हैं जहां पर राजभर की पार्टी का प्रभाव है, चार परसेंट वोट है और चौबीस लोकसभा सीटें ऐसी हैं ब्रजेश जी जिन पर ये पचास हजार से लेकर ढाई लाख वोट तक है राजभर का।
हम्म।
तो इस गठबंधन को आप इग्नोर नहीं कर सकते। अब यह जरूर है कि लोग ओवैसी को बीजेपी की बी टीम कह रहे हैं। बिहार का मुसलमान पांच सीटें ओवैसी को जिता चुका है। UTTAR PRADESH का मुसलमान कह रहा है हम ओवैसी को वोट नहीं देंगे।
हम्म।
तो राजनीति में सब लड़े, मुसलमान एकजुट होकर अगर सपा को जिताना चाहता है तो एक नहीं पांच सौ ओवैसी आ जाए, क्या फर्क पड़ता है। जिसको लड़ना है वो लड़ेगा बीजेपी से। अब दूसरी बात आती है Arvind Kejriwal की। Arvind Kejriwal बहुत एक सीरियस प्लेयर हैं राजनीति में, इसलिए कि वो दिल्ली में तीन चुनाव जीते हैं, ढाई सौ यूनिट तक बिजली फ्री, स्कूल फाइव स्टार और हेल्थ में फ्री इलाज, यही तो है। और इससे बड़ा बिजली, पानी, सड़क, और इससे बड़ा कोई मुद्दा है भारत में?
पर चुनाव में ये मुद्दे काम नहीं आते UTTAR PRADESH में अब तक का तो मतलब ट्रैक रिकॉर्ड UP का यही है ना।
नहीं। ये मफलर और खांसी और ये लोग जो चिढ़ाते थे, ये क्या कर लिए? तीन बार चुनाव जीते कि नहीं जीते केजरीवाल? भारत की राजनीति में अकेले मुख्यमंत्री हैं केजरीवाल, जो जिन्होंने पहली बार ये सब चीजें आम जनता के लिए फ्री की हैं। बिजली है, पानी है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, वरना ये सब खाली मंत्रियों और अफसरों के लिए था। तो ऐसा नहीं है, आप राजनीति से केजरीवाल को UTTAR PRADESH की राजनीति में धमक बड़ी है, यूथ उनके पास बहुत बड़ा है। और मैं आपको बता दूं कि केजरीवाल जो है वो भारतीय राजनीति में पसंद किए जाने वाले राजनेता हैं, उनको आप खारिज नहीं कर सकते। भिवानी हरियाणा से आया हुआ यह व्यक्ति एक साल जिसकी पार्टी को हुए थे, उसने अट्ठाईस विधानसभा की सीटें जीती थी दिल्ली में।
अब UTTAR PRADESH में चुनाव लड़ने का ऐलान किया है।
तो आपको क्या लगता है ये अकेले लड़ेंगे या फिर सपा से मिलकर लड़ेंगे, क्या है इनका इरादा, क्या है?
देखिए, केजरीवाल किसी से मिलके लड़ें, लेकिन इतना जरूर है कि बीजेपी की नाक में दम कर देगा। वो बीजेपी पूरी देश की लगी थी दिल्ली में, फिर भी वो जीते, बहुमत से जीते। आज ये बताइए कि बीजेपी कहती किसानों को हम 2000 रुपया चार महीना पे दे रहे हैं, फ्री राशन दे रहे हैं, और जगह घर में बिजली फ्री आए, जिसके घर में फाइव स्टार स्कूल में बच्चे प्राइमरी स्कूल में आ जाते हैं, कहते हैं हमारा स्कूल स्कूल है, तबेला है, खंडहर है, फर्श नहीं है, टाट पट्टी तक नहीं है, बिल्डिंग चू रही है, बिजली नहीं आ रही है, मिड डे मील खाने के लिए बच्चे बैठे रहते हैं, और केजरीवाल के स्कूल फाइव स्टार, आप कितनी तुलना करोगे? कुछ तो है उसके पास दिखाने के लिए, बोलने के लिए। यहां तो दिखाएं, लखनऊ में दिखा दें कोई स्कूल। ये ब्रजेश जी,
तो ये मोर्चा जो बन रहा है ये क्या अपोजिशन के लिए कोई थ्रेट है या नहीं?
मैं ये कहता हूं कि पहले आम आदमी पार्टी बात हो। आम आदमी कौन है? आम आदमी पार्टी मध्यम वर्ग को अपना आम आदमी मानती है। इस देश में मध्यम वर्ग अस्सी फीसदी है, पांच फीसदी रईस होगा, बाकी मध्यम और गरीब है। आप का निर्माण क्यों हुआ है? इस भ्रष्ट तंत्र से लड़ने के लिए। देखिए, केजरीवाल वीवीआईपी कल्चर के खिलाफ वाला मुख्यमंत्री है। रेड लाइट पर अपनी गाड़ी वो खुद भी रोक देता है। राजभवन में सोफा पे तीन दिन लेट के मुख्यमंत्री धरना करता है। कहीं देश में हुआ है? अब बीजेपी की संभावना यह है कि ये जो वैसी लड़ेंगे, राजभर लड़ेंगे, तो भाई त्रिशंकु सरकार बनेगी।
जी
तो त्रिशंकु सरकार के ये मास्टर हैं, ये तो वहां चौथे नंबर की पार्टी थे गोवा में, वहां भी सरकार चला रहे हैं। और महबूबा मुफ्ती के साथ इनका दो साल ढाई साल रिश्ता चला ही, कई और राज्यों में है।
जी
आज UTTAR PRADESH की राजनीति करवट ले रही है और ये करवट इतिहास बदलेगा, बनाएगा, ये देखना होगा, क्योंकि इस देश पे मोदी का प्रभाव आज भी कायम है।
जी,
इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि मोदी को गांव-गांव में लोग पसंद करते हैं। उस मोदी की काट के लिए अगर अखिलेश यादव, केजरीवाल, राजभर, ओवैसी ये लोग अलग अलग गठबंधन बनाते हैं या अलग लड़ते हैं तो क्या चमत्कार होगा, ये तो आने वाला वक्त तय करेगा।
जी वीरेंद्र जी।
लेकिन UTTAR PRADESH में समाजवादी पार्टी बड़ा विपक्ष है। केजरीवाल अगर मिल जाएंगे तो स्वाभाविक है बीजेपी को बहुत बड़ी चुनौती मिलेगी। विपक्ष अगर बिखरेगा, ये तो देखिए मुसलमान ओवैसी के नाम पर वोट देगा तो बीजेपी जीतेगी, चाहे बीजेपी ए टीम का हो, चाहे बी टीम, चाहे सी टीम। लेकिन अगर मुसलमान बीजेपी के रोकने के लिए वोट करेगा तो जो गठबंधन मजबूत होगा उसको करे। ये तो सब अपने अपने समीकरण हैं।
जी वीरेंद्र जी।
लेकिन जो सरकार होती है सत्ता में उसका एंटी इनकम्बेंसी भी होता है और उसके खिलाफ तमाम सारी चीजें रहती हैं।
हम्म हम्म।
अब ये देखना होगा कि देश की जनता का मिजाज कितना बदलता है।
जी।
लेकिन एक चीज जान लीजिए, छोटे छोटे मुद्दों से अब केजरीवाल UP में घेरेगा बीजेपी को, आसान नहीं है। फिलहाल
पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है वो अखिलेश यादव की हेल्प करेंगे,
देखिए,
हो सकता है मैं गलत हूं।
केजरीवाल हेल्प करें या ना करें, बीजेपी को टक्कर देंगे, क्योंकि यूथ मतदाता उनके साथ है, उनके पास आकर्षक योजनाएं हैं, फ्री योजना है, लो फ्री फंड बढ़ रहा है, जितना खाओ, खाने वालों के लिए छूट है।
जी।
इस देश में तमाम सारे लोगों ने कर्जा माफ करके वोट ले लिया,
जी कंक्लूड करें वीरेंद्र जी। जी। हम्म।
खाते में पैसा दे के वोट ले लिया, तो बिजली फ्री दे के वोट कोई ले लेगा तो क्या बुरा है? किसको नहीं चाहिए फ्री बिजली इस देश में? आप दिल्ली में पूछिए किसी से कि बिजली का बिल कितना आता है और लखनऊ में और नोएडा में रहने वाले के बिजली बिल कितना आता है, बताएगा आपको। महंगाई, महंगाई डायन से निजात मिली, सौ दिन का वादा था, पेट्रोल डीजल कहाँ है, रसोई गैस, तमाम सारी चीजें हैं।
जी।
चलिए, दिल्ली में केजरीवाल जीते हैं, अब UP की ओर आ रहे हैं। चार लाइन कहूंगा कि देखो तो एक पहाड़ से कंकड़ उलझ गया और जोश और जुनून से यह दिलावर उलझ गया, और हिम्मत को उसकी आप भी अब दाद दीजिए कि लाखों के सूट से इस बार मफलर उलझ गया।
धन्यवाद वीरेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। भाई ओम प्रकाश राजभर जी, संदेश ये जा रहा है कि अपोजिशन का वोट काटने के लिए आपका मोर्चा एआईएमआईएम से हाथ मिला रहा है, इस बात में कितनी सच्चाई है?
जी।
और आप ऐसा करके बीजेपी का ही फायदा पहुंचाएंगे।
देखिए, एक एक समय था, एक समय था कि बीजेपी से लोग कोई चुनाव लड़ने को तैयार नहीं था। बीजेपी टिकट लेके घूम रही थी और लोग उनके सिंबल पे चुनाव लड़ने को तैयार नहीं थे।
जब उन्होंने गठबंधन बनाया, जिस तरह ओम प्रकाश राजभर, ओवैसी, कुशवाहा, पटेल, चौहान, बिंद, मल्लाह हम लोग मिलके गठबंधन बनाए हैं, इसी तरह उन्होंने गठबंधन बनाया, तब लोग उनके टिकट की तरफ मारी मारा होने लगी। कल तक उनको भी कोई, उनकी तरफ भी कोई देखने को तैयार नहीं था।
जी।
लेकिन आज जब हम लोग गठबंधन, वही काम हम लोग कर रहे हैं, तो ये स्वाभाविक है, वो लोग कह रहे हैं जिनको हम लोगों से नुकसान होने वाला है, जिन लोगों की सियासत में आ, हम लोग दखल अंदाजी दे रहे हैं कि भाई आप हमारी वजह से उनका नुकसान समझ में आ रहा है, वो ऐसा बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर हम ऐसा करने को होता तो आज।